Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर Assistant Loco Pilot को मिलने वाले ओवर टाइम के पेमेंट की। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों का यहाँ पर डाउट रहता है कि loco pilot, assistant loco pilot को यहाँ पर ओवर टाइम का बहुत सारा पेमेंट मिलता है, तो कितना पेमेंट मिलता है, क्या उसकी रेट रहती है, यहाँ पर मैं आपको Proof के साथ बताने वाला हूँ। क्योंकि अगस्त मंथ की सैलरी में मुझे ओवर टाइम का पेमेंट मिला है, तो वही आप लोगों के साथ मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ अपनी सैलरी स्लिप के साथ। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी सैलरी स्लिप आपके सामने है। तो दोस्तों, मेरी सैलरी स्लिप में आप देख सकते हैं यहाँ पर बेसिक पे इक्कीस हज़ार सौ रुपये है। दो साल का मेरा टाइम हो गया है, दो इंक्रीमेंट लग चुके हैं। उसके बाद सारे अलाउंसेस आप देख सकते हैं और हमें जो देखना है ओवर टाइम अलाउंस वो आप देख सकते हैं यहाँ पर दो हज़ार तीन सौ अंठानवे रुपये मुझे मिला है। यहाँ पर हम डिटेल में भी देखेंगे, उससे पहले आपको बता देता हूँ कि जो ओवर टाइम पेमेंट है वो इमीडिएटली हर मंथ का नहीं दिया जाता है, पाँच छः महीने का इकट्ठा होता है, उसके बाद यहाँ पर इकट्ठा होकर एक साथ दिया जाता है। इस बार मुझे दो बार का ओवर टाइम मिला है, वो यहाँ पर आपको दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पर व्यू डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद हमें मिलता है ओवर टाइम की डिटेल्स। तो यहाँ पर चौदह दिन का एक रोस्टर होता है, उसमें कितने घंटे आपके होते हैं, अगर एक सौ चार घंटे से ज़्यादा आपके चौदह दिन के रोस्टर में होते हैं तो उसको हम ओवर टाइम कहते हैं। तो यहाँ पर दो बार मेरा ऐसा हुआ कि एक सौ चार घंटे से ज़्यादा मेरे बने। कब कब बने वहाँ पर देख सकते हैं आप। पहले मेरे तेरह फरवरी दो हज़ार बाईस से छब्बीस फरवरी दो हज़ार बाईस के जो चौदह दिन का रोस्टर है इसमें मेरे बने थे, और उसके बाद यहाँ पर आ, मार्च में मेरे बने थे दस मार्च दो हज़ार बाईस से तेईस मार्च दो हज़ार बाईस में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो बार का मेरा आ, जो पेमेंट है वो मुझे मिला है। एक बार मुझे जो फरवरी वाला है उसमें एक हज़ार पचहत्तर मिला है, दूसरी बार में मुझे तेरह सौ तेईस रुपये का पेमेंट मिला है। तो दोस्तों, ये जो ओवर टाइम है ये इसी तरह से दिया जाता है यहाँ पर। तो दोस्तों, इसमें बहुत ज़्यादा पेमेंट आपको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा घंटे मेरे ओवर टाइम के नहीं बने थे। फरवरी में मेरे यहाँ पर तीन घंटे सिंगल आवर्स थे और डबल आवर्स एक घंटा था। उसके बाद मार्च में मेरे चार घंटे सिंगल आवर्स और डबल आवर्स मेरा एक ही घंटा था। तो ये बहुत ज़्यादा ओवर टाइम नहीं हुआ था, इसकी वजह से ज़्यादा पेमेंट भी इसका नहीं मिला है। लेकिन अगर अगर ज़्यादा घंटे आपके ओवर टाइम के होते हैं तो पेमेंट भी उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा मिलता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे Loco Pilot और बहुत सारे असिस्टेंट हैं जिनका बहुत ज़्यादा अगर घंटे बने हैं तो उनका यहाँ पर पचास हज़ार से ऊपर तक का भी पेमेंट उन्हें ओवर टाइम में मिला है। तो दोस्तों, ये यहाँ पर एक और चीज़ देखने को आपको मिलेगी जो डाउट आपको पैदा कर रही होगी, सिंगल आवर्स और डबल आवर्स। तो आपको बता देता हूँ, सिंगल आवर डबल आवर का मतलब ये है कि अगर एक सौ चार घंटे के बाद आपका ओटी शुरू होता है और एक सौ आठ घंटे के अंदर आपका ख़त्म हो जाता है, यानी चार घंटे ही आपके अगर ओवर टाइम में बने हैं तो वो आपके सिंगल आवर्स में कंसिडर किया जाता है। और एक सौ आठ के ऊपर आपके ओ टी आवर्स जाते हैं, यानी ओवर टाइम आवर्स जाते हैं, तो वो डबल आवर्स में कंसीडर होते हैं। और इनकी जो पे रेट है वो नीचे दी गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर किस हिसाब से कैलकुलेट होती है। मुझे अभी थोड़ा इसमें डाउट है किस तरह से, क्योंकि समझ नहीं आया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके भी देखा तो उस हिसाब से भी नहीं बैठ रहा है। अगर आपको समझ आता है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ किस तरह से ये कैलकुलेट किया गया है। बाकी जो मिला है वो आपको मैंने दिखा दिया है। यहाँ पर मेरी अगस्त की सैलरी में ये मिला था, तो आप लोगों के साथ शेयर करना मैंने ज़रूरी समझा। आशा करता हूँ आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ आई होगी, पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाए। दोस्तों, इसी तरह के वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिलेंगे। Thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।